नमस्कार मैं वोब विशेक्तियागी जिस वक्त T20 विश्चुकप चल रहा था उस वक्त टीम इंडिया के परदसन को लेकर इंगलेंड के पूरु कपतार माइकल बोन ने एक बहुत बड़ी बात कही थी यह यह कहें कि माइकल बोन ने टीम इंडिया पर तंज कसा था माइकल वोन ने कहा था कि टीम इंडिया अंडर पर्फोर्मिंग टीम है मतलब जो वक्त पर खराब प्रदसन करती है इस तरीके की टीम माइकल वोन ने कहा था कि IPL में तमाम खिलारी खेल कर बहतर परदसन करते हैं और टीम इंडिया के खिलारी IPL खेल कर खराब परदसन करते हैं उनके परदसन में गिरावट आती है जबकि टीम इंडिया के पास बड़े बड़े खिलारी है उसके बाबजूर टीम इंडिया जो है वो अंडर परफोर्मिं इस तरीके से माइकल वोन ने टिम इंडिया पर तंज कसा था और बहुत बड़ी बात कही थी लेकिन अब जब हर्दिक पांदिया टिम इंडिया के Captoon बन गए है न्यूजिलेंड दोरे पर Captoon बनकर गए है तो जब हर्दिक पांडिया से वहाँ पर प्रेस कॉंफरेंस में पूछा गया, ये सवार पूछा गया कि माइकल वोन के बयान पर आपका क्या कहना है, क्या वास्तर में टीम इंडिया अंडर परफोर्मिन टीम है, तो हार्दिक पांडिया ने माइकल वोन को बहुत बड़ा जबाब दिया, या है कि हमें किसी के भी सामने कुछ भी साबित करने की जरूरत नहीं है यह एक स्पोर्ट है यहां आप बहतर करने की कोशिश करते रहते हैं लेकिन नतीजा कुछ भी हो सकता है हां कुछ चीजे हैं जिन पर हमें काम करने की जरूरत है तो आज देखा आपने हार्दिक पांडिया ने माइकल वॉन के कमेंट पर रियक्ट करते हुए कहा है कि यहां आपको काम करने की जरूरत है हमें किसी को जवाब देने की जरूरत नहीं है हम खुद जानते कि हमें क्या करना है क्या बहतर है और कहां पर हमें सुधार करना है तो जाहिर तोर पर जिस तरीके से माइकल वोन ने टीम इंडिया पर तंज कर सा था उसके बाद हार्दिक पांडिया का ये कमेंट सुनकर माइकल वोन को समझ आ गया होगा कि टीम इंडिया को पता है टीम अपने खिलारियों को सला दें तो बहतर होगा हमें इस सला देने की जरूरत माइकल वोन को नहीं है तो हर दित पांजया के इस जवाब पर आपका क्या कहना है कमेंट करकी जरूर बताएगा वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करिएगा शेर करिएगा चैनल को करिएगा